हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपके सामने एक नई प्रेजेंटेशन लेके हाजिर हैं। मैं हूं मोहम्मद नौफल सफ़ान, belongs to Sir Nofil's Academy। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। देखिए, टॉपिक आज का जो है वो न्यू START treaty 2021 है। अब देखिए, START treaty को अगर आप गूगल करेंगे या अगर विकीपीडिया पे जाएंगे तो आपको बहुत सारी START treaty मिल जाएंगी और थोड़ी सी कन्फ्यूजन होगी। मैंने अपने स्टूडेंट्स के लिए इसको बहुत सिंपल करने की कोशिश करी कि START treaty है क्या, किसके दरमियान है, कब हुई, इसका थोड़ा सा टाइमलाइन ले देंगे और मुख्तसर करके मैंने बताने की कोशिश करी ताकि आपका टाइम कम से कम यूज़ हो। तो न्यू START treaty 2021 जो है वो बेसिकली न्यू START treaty 2021 से लेकर 2026 तक के लिए की गई है। क्या चीज़ है, चले देखते हैं। देखिए, सवाल आया CSS Pakistan का एक एस्टीम लेवल का पेपर है, उसके अंदर ये Current Affairs के पेपर के अंदर 2022 के अंदर पूछा गया कि how do the nature and possible prospects of US-Russia strategic nuclear deterrence change with the enforcement of new START Treaty of 2021? What could be the uh, treaty's implications on Pakistan's nuclear program, keeping in view its defense policy? ठीक है जी, तो ये सवाल है और इसको हम देख लेते हैं। तो what is START treaty, सबसे पहले तो हम ये देखेंगे START treaty है क्या और ख़ासतौर पे what is START treaty 2021। तो first let's see the history of strategic arm reduction agreements between United States of America and Soviet Union और जो आज का रशिया है, यानी कि जो रशिया और अमेरिका के दरमियान में हिस्ट्री है Strategic Arms Reduction के एग्रीमेंट्स के हवाले से, यानी कि असलहे की तख़फ़ीफ़, असलहे की कमी के हवाले से जो हिस्ट्री है वो क्या है, कहाँ से शुरू हुई है, तो चलें देख लेते हैं। सबसे पहले SALT नाम S A L T SALT one और SALT टू जो हैं वो, ये SALT वन और SALT टू क्या हैं, तो SALT one and SALT two were signed by United States of America and Soviet Union, Socialist Republic जिसे कहते हैं, uh, ये 1972 और 1979 में किए गए respectively, and were intended to restrain the arm race in strategic long range and intercontinental ballistic missile armed with nuclear weapons. तो ये जाहिर सी बात है कि जो न्यूक्लियर वेपन्स हैं, एटॉमिक जो वेपन्स हैं, एटॉमिक बॉम्ब हैं और उससे रिलेटेड जो बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं, बैनुल बर आज़मी कहलाते हैं उर्दू के अंदर, इंटरकॉन्टिनेंटल जो है वो मिसाइल्स जो हैं, यानी कि एक बर आज़म से एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट में फ़ायर किया जा सकता है। तो ये बड़े ख़तरनाक जो है वो असलहा है, बड़ा ख़तरनाक जो है बॉम्ब है। तो इनको, इनकी इनकी रिडक्शन के लिए, इनकी जो प्रोडक्शन की जो तादाद है उसको कम करने के हवाले से Soviet Union उस वक़्त का जो कि आज रशिया है और अमेरिका के दरमियान में सबसे पहले 1972 और फिर उन्नीस सौ उनासी के अंदर जो है वो आ, SALT नाम के एग्रीमेंट्स जो कि SALT वन और SALT टू कहलाते हैं। SALT वन जो है वो बेसिकली रिचर्ड निक्सन उस वक़्त के अमेरिकन प्रेसिडेंट और उसके साथ साथ जो है वो आ, उस उस वक़्त के जो काउंटर पार्ट हैं एक्स Soviet Union, वो जो है उन दोनों के दरमियान में ये SALT वन जो है हुआ और ये 1972 के अंदर हुआ। इसी तरीके से SALT टू जो है ये जिमी कार्टर और सोवियत जनरल सेक्रेटरी के दरमियान जो है वो ये साइन हुआ और ये 16 जून उन्नीस सौ उनासी को जो है ये ये Treaty का जो सेकंड पार्ट है SALT टू कहलाया, ये 1979 में हुआ। यानी कि आप समझ लीजिए कि कंटिन्यूएशन हो रही है आर्म रिडक्शन के हवाले से जो है वो प्रोग्रेस हो रही है उन्नीस सौ बहत्तर में, फिर उन्नीस सौ उनासी के अंदर, और फिर उसके बाद जो है ये मज़ीद आगे बढ़ता है और नाइनटीन 1991 के अंदर जो है वो फिर से दोनों सुपर पावर जो है वो एग्रीड होते हैं to cut the nuclear warheads by reducing their stockpiles of nuclear warhead about third. ये पहली दफ़ा जो है 1991 के अंदर उन्होंने तय किया कि जो भी उनकी तादाद है, क्योंकि आप याद रखिए कि दुनिया के अंदर इस वक्त जितना भी न्यूक्लियर वॉर हेड्स हैं उसका 90 परसेंट इन दोनों मुल्कों के पास है। यानी कि जो भी हैं न्यूक्लियर वॉर हेड्स, चाहे वो पाकिस्तान, इंडिया और जितने भी जो मुल्क हैं जिनके पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं, उनको अगर आप शामिल कर लें तो उनमें से जो भी असला है उसमें से नब्बे फ़ीसद जो है वो इन दो मुल्कों के पास है। तो ये बहुत ख़तरनाक बात है। तो इन दोनों के दरमियान जो एग्रीमेंट है जिसके तहत इन्होंने इसको कंट्रोल कर रखा है इसकी प्रोडक्शन को, वो बेसिकली जो कहलाता है वो START treaty कहलाता है। START treaty के ज़रिए से इन्होंने उस उस प्रोडक्शन को जो है वो उसकी प्रोडक्शन को जो है वन थर्ड कर दिया, ठीक है जी। तो ये START वन है और START वन 1991 के अंदर जो है वो होती है और ये जो है वो होती है उस वक़्त के जो प्रेसिडेंट थे प्रेसिडेंट बुश सीनियर और मिखाइल गोर्बाचोव, उनके दरमियान में जो है ये इकतीस जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को होती है, ठीक है जी। फिर ये START टू Treaty जो है वो आपके सामने, ये जो है वो फिर से बुश सीनियर और उस वक़्त के जो प्रेसिडेंट थे रशिया के जो प्रेसिडेंट थे, अब ये Soviet Union जो है बदल चुका था, रशिया बन चुका था, तो उस वक़्त के बोरिस येल्सन जो है वो आपको नज़र आए तस्वीर के अंदर, इनके दरमियान जो है वो START टू नामी Treaty 1993 में होती है। वही Treaty है जो कि आज आपको start new START treaty 2021 कहलाती है, उसी की कंटिन्यू उसी की इब्तदाई शक्ल है और इसके अंदर ये बात तय हो चुकी थी कि हम दोनों मुल्क जो हैं वो अपने असलहे को कम करके जो है वो तीसरे हिस्से पे लेके आएंगे, ठीक है जी, यानी कि वन थर्ड कर देंगे। इसके बाद यही जो START treaty है, START वन, START टू, उसके बाद ये START treaty जो है वो नई START treaty होती है, the new START treaty, और ये होती है डेमोक्रेटिक प्रेसिडेंट ओबामा और रशियन प्रेसिडेंट दिमित्री मेदवेदेव के दरमियान में, ठीक है जी। और ये सेकेंड फरवरी 2011 को जो है वो ऑफिशियली जो है रेटिफाई हो जाती है। वैसे इसकी डेट जो है वो 2010 की मानी जाती है कि START treaty 2010 कहलाती है, क्योंकि इसको पहले जो एग्री हो गए थे दोनों, वो स्टार्ट एक सेरेमनी थी चेक रिपब्लिक के अंदर, पैराग्वाय उनकी कैपिटल, वहाँ पे इन्होंने इसको साइन कर दिया था। बहरहाल रेटिफाई जो है ये दो फरवरी 2011 को होती है। बहरहाल ये कहलाती है START Treaty 2010 है, ठीक है जी। इसमें आप तस्वीर में भी देख सकते हैं। और <clears throat> इसके बाद फिर जो है वो आप New START Treaty 2021 जो इस वक्त मौजूदा है उसको हम देख लेंगे कि क्या है। तो USA के प्रेसिडेंट और Russia के प्रेसिडेंट यानी कि प्रेसिडेंट बाइडन और Pr-, President Putin के दरमियान जो है ये the nuclear arm control treaty चार फरवरी 2021 को इसको एक्सपायर होना था, तो तीन फरवरी 2021 को इन लोगों ने दोबारा से जो है ये Treaty एक्सटेंड कर दी और ये Treaty जो है वो एक्सटेंड हो गई अब चार फरवरी 2026 तक के लिए। चार फरवरी 2026 यानी कि पाँच साल के लिए उसको एक्सटेंड कर दिया गया। जो है वो <clears throat> ये START Treaty कहलाती है। तो इसका फुल फॉर्म है START Treaty का, वो जो है वो Strategic Arms Reduction Treaty कहलाती है। ये ठीक है जी। अ, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ कि नाइन्टी परसेंट जो पूरी दुनिया का जो है वो न्यूक्लियर वेपन जो है इन दो ममालिक के दरमियान में है। तो पूरे welcome किया है पूरे यूरोप ने भी इस Treaty को, और उन्होंने जो बाइडन ने कहा है कि ये एंकर का रोल, अ, करेगी प्ले स्ट्रेटेजिक स्टेबिलिटी के अंदर, यानी कि असलहे की जो दौड़ है उसकी, उसको थामने के लिए, उसको रोकने के लिए जो है ये Treaty जो है वो बहुत मुफीद साबित होगी। दस साल, the, the treaty original duration was ten years, treaty expired at two thousand twenty one February five. तो ये मैं आपको बता चुका हूँ। तो बेसिकली अब जो है ये पाँच साल की हुई। अब मैं इसके थोड़ा सा हम देख लेते हैं कि इसके क्या मेन फीचर्स थे। तो पहला फीचर है कि it mandates thirty percent cut in strategic nuclear weapons by both sides and it is the, uh, cornerstone of a new era of United States and Russian cooperation. ठीक है जी, तो, अ, जो है वो कट होगा इसके अंदर थर्टी परसेंट का, और जो असलहा है उसकी जो डिप्लॉयमेंट है उसके, उसके हवाले से जो है थर्टी परसेंट जो है वो कट होगा। The two countries, uh, USA, Russia, which together possess ninety percent of the world's nuclear weapon, to go down, uh, to f-, uh, fifteen hundred and fifty warheads each. तो अब जो है इनके पास जो है वो, uh, जो इन्होंने लिमिट तय कर दी है वो पंद्रह सौ पचास वॉरहेड्स ये है दोनों ममालिक के पास पंद्रह सौ पचास वॉरहेड्स होंगे। तो ये इन्होंने इसके अंदर बाकायदा इसको लिमिटेड कर दिया है न्यूक्लियर वेपन के हवाले से। तो पहले जो, अ, प-, पिछली जो START Treaty थी उसके अंदर सोलह सौ जो है वो इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स की इजाज़त थी, या इस, इससे रिलेटेड जो जो चीज़ें इसमें लिखी हुई हैं कि इंटर, अ, लॉन्ग रेंज बॉम्बर्स भी होते हैं उसमें शामिल, तो वो सारे के सारे जो इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल यानी कि बैनुल बर आज़मी जो, अ, जो असलहा है उसको इन्होंने सोलह से सोलह सौ से भी कम करके अब सात सौ की तादाद तक इसको फ्यूचर में कर दिया है। तो ये जो तीन पॉइंट्स हैं ये इसके मेन, अ, पॉइंट्स हैं, अ, Treaty के, जो कि अब कहलाई है the new START treaty 2021। अब इसका जो पाकिस्तान के ऊपर जो इसके असरात हो सकते हैं कि what could be the treaty's implication on Pakistan's nuclear program keeping in view its defence policy. तो पाकिस्तान को इससे मुतालिक क्या हम इसके हवाले से कह सकते हैं, तो हम कुछ नहीं कहने वाले। इस एक्सपर्ट्स ये कहने के regarding the START treaty implication in Pakistan, experts are saying that now India Pakistan would have adjust their strategy strategies due to the technological development on both side. तो पाकिस्तान और अब इंडिया को इससे जो है वो सबक हासिल करना चाहिए, एक्सपर्ट्स ये कहते हैं, और उनको भी कुछ ऐसे फ़ैसले करने चाहिए कि उन्हें अपने जो स्ट्रेटजिक जो न्यूक्लियर वेपन्स हैं उनको लिमिटेड कर देना चाहिए। उसके हवाले से कोई ऐसे आपस में वो मुआहदे करें, क्योंकि जब अब दुनिया के दो बड़े राइवल्स जो हैं वो इतने बड़े फ़ैसले कर सकते हैं कि उन्होंने अपनी तादाद को भी मेंशन कर दिया है, तो अब पाकिस्तान और इंडिया को भी इस तरह के कोई अपने दरमियान जो है वो एग्रीमेंट्स को डेवलप करना चाहिए और defence policy पाकिस्तान की भी होनी चाहिए कि एक बाइलेटरल एग्रीमेंट्स को जो है वो सपोर्ट करे इंडिया के साथ। बस ये इसके अंदर ये कहा जा सकता है कि Treaty के इम्प्लीकेशन ये हो सकते हैं कि पाकिस्तान की जो defence policy है, पाकिस्तान को चाहिए कि वो इंडिया के साथ जो है वो बायलैटरल जो है वो एग्रीमेंट्स को जो है वो प्रमोट करे रिगार्डिंग द न्यूक्लियर फैसिलिटीज़, और इसी तरीके से इंडिया को भी चाहिए कि पाकिस्तान के साथ जो है कोऑपरेट करे ताकि जो है वो ख़ित्ते के अंदर जो है वो पीस को जो है वो इंश्योर कर किया जा सके। तो ये मेरी प्रेजेंटेशन थी। I hope कि आपको ये प्रेजेंटेशन पसंद आई। अगर पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दिया। Thank you very much.